अगर आपके दरबारे पर कभी भूल से गौ माता आ जाए तो तय मान के चलना आज आपके ऊपर परम कृपा हुई है। मैं निवेदन करके कह रहा हूं ये बात। और आपके दरवाजे पर अगर वो गौमूत्र छोड़ दें या गोबर छोड़ दें तो, तो समझ लो कि आनंद हो गया। तो अब आप कहेंगे करना क्या है फिर? तो देखो भैया, दो चीजें हैं जो करने की हैं। जो गैया निरंतर कचरा खा रही है उसके गोबर का उपयोग नहीं कर पाओगे आप, कुछ नहीं कर पाओगे आप। लेकिन जो घास घास भूसा आदि खाने वाली ऐसी कोई गैया है जिसका गोबर आपके यहां गिर गया है और उस गोबर में किसी तरह की गोबर के अलावा कोई दुर्गंध आदि इत्यादि नहीं है, क्योंकि बाकी चीजों से तो गड़बड़ होगी, तो तुरंत उसको ऐसे उठाइए जैसे करोड़ों रुपए का हीरा पड़ा हो। उसको उठाइए और उठाकर अपनी छत पर ले जाकर वैसे ही रख दीजिए, थोड़ा और पसार दीजिए। और पसारने के बाद क्या करें, उसको सूखने दीजिए। जल्दी कैसे सूखेगा, उसके बीच में ऐसे अंगुली डाल दीजिए, जितने ज्यादा छेद होंगे उपला उतना, एक एक उपला इतना बड़ा अगर एक सामान्य मौसम में एक दिन में सूखता है, बिल्कुल ड्राई होता है, तो अगर इस एक फुट के उपले में जो गोल होता है, अगर इसके अंदर आपने बारह उंगली डालकर छेद कर दिए, बारह छेद ऐसे ऐसे कर दिए, तो वो एक दिन में नहीं, वो चार घंटे में सूख कर खड़ा हो जाएगा महाराज। और लोग क्या करते हैं, लिया और थोप दिया। विज्ञान को भी समझो, जितना उसमें छेद होंगे वो उतना ज्यादा जल्दी सूखेगा, क्योंकि उसकी नमी सूखेगी। तो उसको ले जाइए, छत पे रख दीजिए। अब क्या होगा, वो बढ़िया हो जाएगा, उपला बन जाएगा। अब ये उपला आपके किस काम का है? ये उपला आपके हवन, आपके यहाँ पूजा, आपके यहाँ जो भी होगा उसके काम का है। अब ये उपला विशेष क्यों है, ये और सुनो। विशेष यह है कि एक उपला के लिए तो तुम गौशाला जाओगे, एक उपले के लिए तुम अपना प्रयत्न और परिश्रम करोगे, और एक यह है कि तुम पर गोविंद की कृपा हुई है कि गौ माता तो, तुम्हें तुम्हारे दरवाजे पर स्वयं ये देकर गई है कि जा तेरा कल्याण हो। वो तुम्हारे कल्याण के लिए है। ये खुशी की बात है कि तुम्हारे द्वारे पर आके उसने गौमूत्र दिया है या गोबर दिया है। ये सामान्य मत समझ लेना इसको, सामान्य तभी समझ में आएगा, फिर आप समझ लीजिए जब हमें उसकी ज्ञान जानकारी नहीं होगी। अगर जानकारी है तो आप तय मानिए इससे श्रेष्ठ कुछ नहीं। जीवन में जितनी शक्ति भगवान ने दी है, यहां तक कि ये तो खैर चलो मैंने आपको बताया, लेकिन एक बात बहुत अच्छे से समझ लीजिए। संतजन कहते हैं कि दुनिया में जब भी दान करो अपने सामर्थ्य को देखकर करना, लेकिन जब गौ के प्रति कुछ भी करो तो सामर्थ्य से अधिक करना।
सामर्थ्य से अधिक। गौ के दर्शन में बताया गया है, अगर तुम्हारा मन है तो कोई बुराई नहीं है। क्यों? क्योंकि वो तो सब जगत जननी है, वो तो सब कर रही है, वो उसको नहीं मालूम तुमने क्या किया है, वो तुम्हारे कल्याण के लिए निरंतर कार्य कर रही है। लेकिन हमें इस बात को समझना, हमें जानना है कि अपने जीवन को हम कैसे श्रेष्ठ कर सकें। आप जब गौ माता, जैसे कई लोग कहते हैं हमको राहु की प्रॉब्लम है, हमको केतु की प्रॉब्लम है, ये जो कंबल होता है गौ माता का कंबल, गले में जो लटकने वाली उसकी खाल है, आप उस कंबल को सहलाइए। जितना ज्यादा आप गौ माता के कंबल को सहलाएंगे, आप अगर राहु और केतु से प्रताड़ित हैं, आप प्रतिकूलता के शिकार हैं, आप चमत्कार देखिएगा कि आपको कैसे लाभ होने लगता है। सिर्फ गौ माता, कोई भी गौवंश हो, ऐसा नहीं कि गौ माता हो, गौ पापा भी हो तो चलेगा, क्योंकि लोगों को ये लगता है गौ माता को ही पूजेंगे तो ये पुण्य मिलेगा, ये दिमाग से निकाल दो। गौ वंश की पूजा की चर्चा है भैया। नंदी मिल जाए, बैल मिल जाए, अब तुम रोटी लेके खड़े हो, बेचारा भूखा खड़ा है, नहीं तेरे को नहीं देंगे, मम्मी आएंगी तो उनको देंगे। कौन सा कौन सा तरीका है? आप बताइए मुझे, धर्म को समझिए। गौ माता प्रचलित शब्द आ गया, ठीक है, ये प्रचलन का शब्द है, पर इसका मतलब ये थोड़ी आप वृषभ को नहीं देंगे, आप नंदी को नहीं देंगे। गौवंश की सेवा करनी है, मामला गौवंश का है, न गौ माता का है, न नंदी का है, न वृषभ का है, न किसी का है, गौवंश का है। भगवान भी जब सेवा कर रहे तो ये थोड़ी था कि नहीं बैल नहीं ले जाएंगे, गैयों को ही पूजेंगे। आजकल ये बड़ा लोगों के अंदर अंधविश्वास आ गया है। अब पता बड़ा गोपाष्टमी में हमने देखा एक मैया थाली लेके घूम रही है, झुंड बैठा है। मैंने क्यों? बोला गैया नहीं मिल रही। मैंने वो सामने बैठे नहीं, वो गैया थोड़ी है, वो तो बैल है। अब क्या समझाऊंगा मैं, समझेगी भी नहीं, वो पूरे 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 धर्म से भरी हुई है वह, हम जैसे क्या समझा पाएंगे। पर ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अरे महाराज, नामदेव जी भगवान रामेश्वरम पे जल चलाने जा रहे हैं, कांवर बढ़ के जा रहे हैं, हैं? कथा हमने सबने सुनी है। और भगवान महादेव ने उनकी परीक्षा ली और वो सामने मंदिर दिखाई दे रहा है और सामने गधा जो है झाग छोड़ रहा है मुंह से। लोग कहने लगे कहां जा रहा है उसके पास? बोला ये प्यासा है। बोला पानी कहां है? बोला ये तो अरे ये तो कांवड़ है, उन पे डलनी है। बोला उनको तो नहीं देखा, लेकिन अगर ये मर गया तो मेरी कांवड़ बेकार है। जैसी उन्होंने उसमें डाली किसी को समझ नहीं आया, लेकिन वो उस गधे में से ही जैसे ही महादेव सामने प्रकट हो रहे हैं वो प्रणाम कर रहा है। लो हो गया काम।
आप, आपके अंदर अगर, अगर वास्तविक भगवान के प्रति प्रेम है तो भगवान से संबंधित प्रत्येक प्रतीक, प्रत्येक प्रतिकृति के प्रति, प्रत्येक चीज के प्रति प्रेम होगा। प्रेम का मतलब तो यही होता है। प्रेम का मतलब आधा अधूरा नहीं होता कि साहब इससे तो प्रेम है पर इस चीज से नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? इसका मतलब कुछ गड़बड़ है, इसका मतलब स्वार्थ छुपाए पीछे कुछ गिव एंड टेक वाला मामला है। लेकिन गैया के साथ ऐसा नहीं है, गौवंश के साथ ऐसा नहीं है। आप गौवंश के प्रति जो भी करेंगे आपके वंश को वो पुष्ट करती है, आपके वंश को। भगवान श्री राम के दर्शन में अगर जा रहे हैं तो पीछे गौ सेवा करी दिलीप महाराज ने, और उस गौ सेवा का दर्शन है कि उनको सोचो, जो व्यक्ति सशरीर स्वर्ग आया जाया करता था उसमें भी इतना सामर्थ्य नहीं हुआ, तब जाकर उसके ऊपर कृपा हो रही है। अपने बच्चों को सिखाइए कि जब भी वो रास्ते में जा रहे हैं उनके हाथ में रोटी पकड़ा दो, गैया को देना। वो कहेगा कहीं नहीं दिखती है, बोला नहीं दिखती है तो ढूंढो ना, हैं? पिज्जा बर्गर की दुकान कैसे घूम लेते हो, रेस्टोरेंट कैसे सर्च कर लेते हो, यहां नियर बाई कौन सा सर्च देखो जरा। अरे ढूंढने से भगवान मिलते हैं। और तुम्हें गैया मैया नहीं भी मिल रही है, गौवंश नहीं मिल रहा है, कोई भूखा मिलेगा, फिर बात वही आ गई, कोई प्यासा मिलेगा, वाय दे दो। और तुम अगर गैया के लिए निकाल कर आए हो और कोई, कोई, कोई और मिल गया या कोई, कोई भी मिल गया, मैं कह रहा हूं तुम्हारा पुण्य तो वही मिलने वाला है। पर इसका मतलब यह नहीं है कि हाँ वो आपने कहा था कोई मिल जाए तो मेहनत ही नहीं करो। किसी को कुछ नहीं दिखाई दे रहा पर उसको सब दिखाई दे रहा है, वो सब देख रहा है, वो सब जानता है, उससे कुछ छुपा नहीं है, उससे कुछ जाता नहीं है। इस बात को समझना बहुत जरूरी है। आप अपने जीवन में बस एक चीज को समझ लीजिए कि इस पृथ्वी पर, इस पृथ्वी पर गाय माता साक्षात चलता फिरता स्वर्ग है, जिसमें सभी देवी देवता विराजमान हैं।